इस वीडियो में हम टेस्ट करने वाले हैं Borecha strawberry lemon sparkling iced tea को। तो इस तरह से जो आपको कैन में इसकी पैकिंग देखने मिलती है, इलस्ट्रेशन एंड यहाँ पे कैन के ऊपर जो है जो थीम है, कलर थीम वगैरह, ये सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे अच्छी देखने मिल रही है, अट्रैक्टिव देखने मिलता है कैन. और यहाँ पे आप देख सकते हो वेजिटेरियन प्रोडक्ट है। यहाँ पे 96 कैलोरीज पर कैन इन्होंने बताया है। ब्रेन बूस्टर है, एंटीऑक्सीडेंट है क्योंकि आइस टी है, made from 100% natural ingredients. तो वो चीज़ें आगे देखते हैं। नेट कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे इसका नेट कंटेंट है 330 ml। Pricing है इसकी 99 रुपीज़, जो इरेज हो रही है इजीली। यहाँ पे इसकी इंक जो है, जैसे मैं इसे ऐसे वाइप करता हूँ तो ये इरेज हो जाती है। तो 99 रुपीज़ की प्राइसिंग है। बात करते हैं इसके Ingredients की, तो यहाँ पे आप इसके सारे Ingredients देख सकते हो। यही बात मुझे अच्छी नहीं लगी कि कौन सा इंग्रेडिएंट कितने परसेंट ऐड किया है, यहाँ पे परसेंटेज वाइज जो इन्होंने बताना चाहिए था, तो सारे जो है डाउट्स क्लियर हो जाते हैं। बट यहाँ पे सारे Ingredients आपको देखने मिल जाएंगे। उसी के ऊपर आपको इसके जो है न्यूट्रिशन फैक्ट्स देखने मिलेंगे। पर थ्री थर्टी एम एल, मतलब पूरी ये आइस टी आप कंज्यूम करोगे तो ये सारे न्यूट्रिएंट्स आपको इसमें से मिलने वाले हैं। Manufacturing date and best before की बात करें तो अगेन can के नीचे ही आपको जो इसकी बेस्ट बिफोर देखने मिल रही है, मैन्युफैक्चरिंग डेट इरेज हो गई है, तो बेस्ट बिफोर भी जो है अराउंड यहाँ पे आप देख सकते हो सितंबर, अगस्त सितंबर तक की है। तो नाइन मंथ्स हम पकड़ के चलते हैं इसकी shelf life from date of manufacturing. Again आपको इसे जो है रेफ्रिजरेटर में रखना है। और यहाँ पे डेली कंजम्पशन लिमिट और जो है इन्फेंट से आपको एज ऑफ टू ईयर्स, ये इन्फेंट से छोटे बच्चों से दूर रखना है वगैरह। एंड सर्व चिल्ड, मतलब जो है रेफ्रिजरेटर में से जो है निकाल के आपको इसे जो है कंज्यूम करना है। ऐसे ही नॉर्मल टेम्परेचर पर रख के इसे कंज्यूम नहीं करना है। Do not shake, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं क्योंकि मैं इसे शेक करने वाला था तो अब इसे शेक नहीं करूँगा। और ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने मिलती है। और यहाँ पे अगेन कुछ चीज़ें इन्होंने जो है दी हुई है, आप इसे पॉज करके पढ़ सकते हो। साथ ही में ये आइस टी आपको कौन कौन से चीज़ों में जो हेल्प करती है वो सब यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगी। मैन्युफैक्चरर की बात करें तो इसकी मैन्युफैक्चरिंग गोवा में हुई है। ये मैन्युफैक्चरर का नेम है जो मुझे प्रोनाउंस करने नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गोवा इंडिया में इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है। लाइसेंस नंबर आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा मैन्युफैक्चरर का। क्वेश्चन क्वेरीज होंगी तो सेम एड्रेस पे इस नंबर पे और इस मेल आईडी पे इन्हें कॉन्टैक्ट आपको करना है। इन्हें आप फॉलो कर सकते हो फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पे at the rate Borecha dot fizz, ये इनका जो हैंडल है। तो चलिए अब इसे ओपन कर लेते हैं और टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे इसे ओपन कर लेते हैं। तो मैं यूज़ करता हूँ मैं सीज़र को, क्योंकि मेरे नाखून जो है बहुत छोटे हैं। तो कर लिया इसे ओपन। और शेक नहीं करना है आपको, जैसे कि मैंने अब यहाँ पे इसे शेक नहीं किया। और कुछ इस तरह से जो है ओपन करती बहुत अच्छी यहाँ पे इसकी स्मेल आ रही है मुझे। आइस टी है स्ट्रॉबेरी एंड लेमन फ्लेवर। तो स्ट्रॉबेरी एंड लेमन का जो है कॉम्बिनेशन में फर्स्ट टाइम जो है किसी आइस टी में जो है ट्राई करने वाला हूँ, टेस्ट करने वाला हूँ। तो इस तरह से आपको इसका कुछ कलर देखने मिलता है आइस टी का।
ये आप देख सकते हो। तो चलिए अब जो इसे Taste करते हो और आपको बता दो कि इसकी एग्जैक्टली जो है हमें Taste कैसे देखने मिलती है, क्या देखने मिलती है वगैरह। तो करते इसे Taste. तो as expected sparkling ice tea है, बहुत रिफ्रेशिंग रिफ्रेशिंग Taste है। जो कंबाइंड Taste है स्ट्रॉबेरी एंड लेमन की, उसी के साथ जो इन्होंने कुछ इस पर टी भी ऐड किए हैं, मतलब ये आप देख सकते हो कुछ आसाम ब्लैक टी और ये टी वो टी, तो उनकी भी यहाँ पे थोड़ी बहुत जो है टी की जैसी जो इसकी Taste आती है। तब इसे जो है बेवरेज कम टी ऐसे कह सकते हो एक तरह से, मतलब कोल्ड ड्रिंक कम टी वैसे टाइप की इसकी Taste है, लेकिन एकदम रिफ्रेशिंग है। बहुत अच्छी जो इसकी Taste है। कोई भी प्रीफर करेगा इंस्टेड ऑफ रेगुलर टी, ये कोई भी ऐसा प्रीफर कर सकता है, ऐसे टाइप की इसकी Taste है। तो डेफिनेटली जो है यहाँ पे इसकी Taste अच्छी देखने मिलती है, रिफ्रेशिंग देखने मिलती है। और अब इसे ट्राई कर सकते हो, Taste कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को नीचे रेड बटन पर सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।